नमस्कार दोस्तों, Insurancetechnical पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहां आपको मिलती है सिर्फ और सिर्फ इंश्योरेंस की जानकारी इंश्योरेंस प्रोफेशनल के द्वारा, वह भी बिल्कुल आसान भाषा में। आज की चर्चा का विषय है LIC का नया पेंशन प्लान। जी हां, LIC की सरल पेंशन योजना, जिसका टेबल नंबर है आठ सौ बासठ, 862, जो 1 जुलाई 2021 से मार्केट में उपलब्ध हो गई है। इस वीडियो में हम इस प्लान को पूरी तरह एग्जाम्पल के साथ समझेंगे। इस पेंशन प्लान को बहुत ही सिंपल रखा गया है ताकि इसे समझना आसान रहे। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि IRDA ने 25 जनवरी 2021 को सभी लाइफ इंश्योरेंस कंपनियों के लिए एक सर्कुलर जारी किया था, जिसके तहत सभी लाइफ इंश्योरेंस कंपनियों को सरल पेंशन योजना नाम से स्टैंडर्ड पेंशन की पॉलिसी मार्केट में लानी थी। उसी के तहत LIC ने सरल पेंशन योजना टेबल नंबर आठ सौ बासठ को मार्केट में लाया है। सरल पेंशन योजना एक इमीडिएट एन्युटी प्लान है। इमीडिएट अर्थात तुरंत, मतलब बीमा धारक ने पॉलिसी ली और उसका पेंशन शुरू हो जाएगा। इमीडिएट एन्युटी को आप इमीडिएट पेंशन भी कह सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पेंशन कब कब मिलेगा। यदि आपको पेंशन हर महीने चाहिए तो आप मंथली मोड का चुनाव कर सकते हैं। यदि पेंशन हर तीन महीने पर चाहिए तो आप पेंशन के लिए क्वार्टरली मोड का चुनाव कर सकते हैं। यदि पेंशन हर छह महीने पर चाहिए तो हाफ ईयरली मोड का, और यदि पेंशन हर साल चाहिए तो आप ईयरली मोड का चुनाव कर सकते हैं। आप जिस मोड का भी चुनाव करेंगे, पॉलिसी लेने के उतने समय बाद पेंशन शुरू हो जाएगी। यदि मंथली मोड का चुनाव करेंगे तो पॉलिसी लेने के एक महीने बाद पेंशन शुरू हो जाएगी, क्वार्टरली मोड में तीन महीने बाद, हाफ ईयरली मोड में छह महीने बाद और एनुअल मोड में बारह महीने बाद पेंशन शुरू हो जाएगी। सरल पेंशन योजना एक सिंगल प्रीमियम पेमेंट प्लान है। इसमें पॉलिसी लेते समय ही एक बार में ही पूरा प्रीमियम पे करना होता है और आपको पूरे जीवन एक फिक्स्ड पेंशन मिलती रहती है। इस प्लान को लेने के दो ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन है life annuity with hundred percent return of purchase price. यह ऑप्शन सिंगल लाइफ के लिए है, मतलब इसमें पेंशन किसी एक व्यक्ति से जुड़ा होता है। जब तक पेंशनधारी जीवित रहेंगे उन्हें पूरे जीवन पेंशन मिलती रहेगी। उनके बाद इस पॉलिसी को लेने के लिए उन्होंने जो बेस प्रीमियम का भुगतान किया था वह नॉमिनी को वापस मिल जाएगा। यहाँ एक बात का ध्यान रखें कि जीएसटी वापस नहीं मिलता। जो दूसरा ऑप्शन है joint life annuity with a provision of hundred percent annuity to the secondary annuitant on death of the primary annuitant and return of hundred percent purchase price on death of last survivor. यह ऑप्शन जॉइंट लाइफ के लिए है, मतलब इसमें पेंशन दोनों जीवन साथी से जुड़ा होता है।
इसमें पेंशन दोनों जीवन साथी में से कोई भी लंबी अवधि तक जीवित रहता है तो उसे पूरा पेंशन मिलता रहता है। जितना पेंशन प्राइमरी पेंशनधारी को मिलेगा उतना ही पेंशन उनके नहीं रहने पर दूसरे जीवन साथी को भी मिलता है। और दोनों जब इस दुनिया को छोड़कर जाते हैं तो पॉलिसी लेने के लिए जो बेस प्रीमियम का भुगतान किया गया था वह नॉमिनी को वापस मिल जाएगा। अब बात आती है इस सरल पेंशन योजना को कौन-कौन से लोग ले सकते हैं। इस पेंशन योजना को लेने के लिए minimum age at entry 40 years है और maximum age at entry 80 years है। मतलब 40 वर्ष से लेकर 80 वर्ष तक के लोग इस पेंशन योजना का लाभ ले सकते हैं। मोड ऑफ पेंशन, इस पॉलिसी के अंतर्गत आप चाहें तो पेंशन हर महीने ले, हर तीन महीने पर ले, हर छह महीने पर ले या साल में एक बार ले, मतलब मंथली, क्वार्टरली, हाफ ईयरली और ईयरली, आपको ये चार ऑप्शन मिलते हैं। अब बात आती है इस पेंशन योजना को लेने के लिए मिनिमम इन्वेस्टमेंट कितने की करनी होगी। सरल पेंशन योजना में मिनिमम पेंशन की लिमिट है, उसी के अनुसार आपका मिनिमम इन्वेस्टमेंट का अमाउंट तय होगा। यदि आप मंथली पेंशन का चुनाव करते हैं तो आपको कम से कम उतने वैल्यू की पॉलिसी लेनी होगी जिसके तहत मिनिमम पेंशन एक हजार रुपए मिले। यदि क्वार्टरली पेंशन मोड का चुनाव करते हैं तो क्वार्टरली पेंशन कम से कम तीन हजार रुपए होना चाहिए। हाफ ईयरली मोड के लिए छह हजार रुपए और एनुअल मोड के लिए बारह हजार रुपए मिनिमम पेंशन होनी चाहिए। अब बात करते हैं पॉलिसी का टर्म कितना रहेगा, तो यह होल लाइफ रहेगा, मतलब इसमें पूरे जीवन पेंशन मिलेगी। Surrender of Saral pension yojana. Saral pension yojana में क्रिटिकल इलनेस होने पर आप पैसे वापस भी ले सकते हैं। इस योजना में 20 क्रिटिकल इलनेस की लिस्ट दी हुई है, जिसके होने पर ही आप पॉलिसी सरेंडर करके पैसे को निकाल सकते हैं। क्रिटिकल इलनेस होने पर यदि आप पॉलिसी को सरेंडर करते हैं तो इस सरल पेंशन योजना को लेते समय जो आपने बेस प्रीमियम भरा था उसका 95% आपको वापस मिल जाएगा। लोन अंडर saral pension yojana. LIC के सरल पेंशन योजना में लोन की भी सुविधा पॉलिसी लेने के 6 महीने बाद उपलब्ध हो जाती है। आपके लोन की मैक्सिमम लिमिट आपके एनुअल पेंशन पर निर्भर करती है। आपके लोन का एक साल का जो इंटरेस्ट होगा वो आपके एनुअल पेंशन का आधा या उससे कम होना चाहिए। यदि कोई सरल पेंशन योजना लेने के बाद 30 अप्रैल 2022 तक लोन लेता है तो उसे 8.44% पर एनम के इंटरेस्ट रेट पर लोन मिलेगा। सबसे महत्वपूर्ण, सरल पेंशन योजना में कितना पैसा लगाएंगे तो कितना पैसा मिलेगा, आइए इसे उदाहरण से समझते हैं। सबसे पहले सिंगल लाइफ के एग्जाम्पल को देखते हैं। मिस्टर राकेश, जिनकी उम्र 60 वर्ष है, वो सरल पेंशन योजना 10 लाख के सम इंश्योर्ड की लेते हैं और एनुअल पेंशन मोड का चुनाव करते हैं। मतलब उन्हें साल में एक बार पेंशन चाहिए, तो उन्हें इसके लिए दस लाख अठारह हजार रुपए प्रीमियम का भुगतान करना होगा और उन्हें हर साल इक्यावन हजार छह सौ पचास रुपए पेंशन के रूप में पूरे जिंदगी मिलेंगे। जब मिस्टर राकेश इस दुनिया को छोड़कर जाएंगे तो उनके नॉमिनी को या कानूनी वारिस को 10 लाख रुपए वापस मिल जाएंगे। अब जॉइंट लाइफ के एग्जाम्पल को देखते हैं। मिस्टर कार्तिक की उम्र 60 वर्ष है और उनकी पत्नी की उम्र 55 वर्ष है। वो सरल पेंशन योजना 10 लाख के सम इंश्योर्ड की लेते हैं और एनुअल पेंशन मोड का चुनाव करते हैं। मतलब उन्हें साल में एक बार पेंशन चाहिए तो उन्हें दस लाख अठारह हजार रुपए के प्रीमियम का भुगतान करना होगा और मिस्टर कार्तिक को हर साल इक्यावन हजार एक सौ पचास रुपए पेंशन के रूप में पूरे जिंदगी मिलेंगे। जब मिस्टर कार्तिक इस दुनिया को छोड़ के जाएंगे तो उनकी पत्नी को इक्यावन हजार एक सौ पचास रुपए का पेंशन जिंदगी भर मिलेगा। मतलब दोनों में से जो भी लंबी अवधि तक जीवित रहेंगे उन्हें इक्यावन हजार एक सौ पचास रुपए का पेंशन जिंदगी भर मिलेगा। जब मिस्टर कार्तिक और उनकी पत्नी दोनों इस दुनिया को छोड़ के जाएंगे तो उनके नॉमिनी को या उनके कानूनी वारिस को 10 लाख रुपए वापस मिल जाएंगे। उम्मीद करता हूं जानकारी काम की लगी होगी, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करके मुझे प्रोत्साहित जरूर करें। यदि आप चाहते हैं कि मैं और एग्जाम्पल के साथ वीडियो बनाऊं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखें, तो मैं कई एग्जाम्पल के साथ वीडियो बना दूंगा। और सबसे महत्वपूर्ण, आपने यदि इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और जुड़ जाएं हमारे साथ इंश्योरेंस प्रोफेशनल से इंश्योरेंस की जानकारी के लिए। और अंत में अपना कीमती समय निकालकर इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।